हेलो गाइज, वेलकम तो आवर चैनल, इजी स्टड़ी, इजी स्टड़ी, तोड़े वी स्टार्ट दे चैप्टर इन आवर सिरीज ओफ क्लास 10th SST, दे राइज अफ नेशनलिजम इन यूरोप, यूरोप में रास्टरवाद का उधे, तो आज हम अपना चैप्टर 95 प्लस की सिरीज में ये चैप्टर पढ़ने स्टार्ट करेंगे, चैप्टर ओवर्विव, पहले हम थोड़ा सा देखेंगे कि चैप्टर में क्या क्या बाते हैं जो हमको ध्यान रखनी है, जो हम इसमें पढ़ेंगे, चैप्टर का अंकलन करते हैं, During the 19th century, nationalism emerged as a force that brought changes in the political and mental thinking of Europe, उनिस्वी शताबदी के दोरान, रास्टरवाद उभरा एक ताकत की तरह, जो की बहुत सारे बदलाव लाया, राजनेतिक और मानसिक विकास, युरोप के लोगों में, Development of the concept of nation state came into action with citizens have common identity and history, जो विकास था, निशन स्टेट का रास्टरवादी स्टेट का वो भी action में आया, वो भी काम करने लगा, लोगों के साथ, जिनके पास, आम पहचान थी, आम इतिहास था, This chapter specifically tries to unfold the events leading to French revolution and the spread of revolution across Europe, ये chapter मुख्य रूप से हमें कोशिश करता है, फ्रांस की क्रांती के वो प्रमुख events दिखाने के लिए, और कैसे फ्रांस की क्रांती का प्रभाव पूरे यूरोप में पढ़ा, वो सब दिखाने के लिए, So, पहले हम पढ़ते हैं, the French revolution and the idea of nation, फ्रांस की क्रांती और राष्ट्रवाद nation का विचार, The French revolution of 1789 led to the transfer of sovereignty from the monarchy to a body of citizens, जो फ्रांस की क्रांती थी 1789 की, वो उसने बदलाव किया, Monarchy से, राजारानी शार्शन से संप्रभुतवता लेकर आया, लोगों के दिमाग में, लोगों के पास, Various practices were introduced to develop a sense of collective identity among guest people, बहुत सारे ही चीजों को परीचित कराया गया, किसलिए लोगों के बीच में एक सामुहिक पहचान उत्पन करने के लिए, important among them are as follows, कुछ महदफ़ोंड पॉइंट्स हमेरे लिए ऐसे दिये गए हैं, the ideas of La Petre, the fatherland and leak it on the citizens, pressurize the notion of a united community enjoying equal rights, जो विचार थे La Petre, पित्र भूमी के and leak it you own, नागरिकों के, वो pressurized, emphasized का मतलब होता है pressurize, वो जोड दे रहे थे, किस धार्ना पर की हर कोई एक समुधाय में आ जाए, हर कोई किसी के पास एक पहचानों और हर कोई अपने अधिकारों को enjoy करें, खुल के जिये, a new constitution with citizens enjoying equal right was adopted, एक नया समविधान नागरिकों के साथ आया, जिसमें हर किसी को equal rights, हर किसी को सामान अधिकार दिये गए थे, उस समविधान को लाया गया, a new flag, the tricolor replaced the former royal standard flag, एक नया flag आया, पहले वहाँ का flag था tricolor, तो tricolor को बदल के formal royal standard flag लेकर आया गया, a uniform system of weights and measures was adopted, एक uniform system weights को वजन और मापने का uniform system को लेकर आया गया, the state general was elected by the body of active citizen and it was renamed as the national assembly, इस state general, जो third state के लोग थे, उनको elect किया गया, active citizens की body से और उस body का, उस community का नाम बदल के रख दिया गया, third state का नाम बदल के रख दिया गया, national assembly और ये national assembly led की गई थी मेरा by and abis yais के द्वारा, abolition of internal custom duties, आंतरिक रिवाज करतवे जो भी थे उन सभी को बहिशकार कर दिया गया था, जो भी अंदर कर वगेरा लगाए जाते थे उन सभी का बहिशकार कर दिया गया था, new hymns were composed and oaths were taken, बहुत सारे भजन जो आजादी को दर्शाते ऐसे भजन बनाए गए थे, शपत ली गई थी बहुत सारी, एक centralized administrative system was formulated, एक केंद्रिय प्रशासनिक तरीके को तयार किया गया था, french became the national language, french हमारी national language बन चुकी थी, the regional dialects were discouraged, बोलिया जितनी भी थी, छेतरे बोलियों को निरुट साहित कर दिया गया था, उन पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता था, so हमारा France की क्रांती और nation, रास्ट का विचार कैसे आया, यह सब हम लोग पढ़ चुके हैं, अब हम लोग पढ़ेंगे नैपोलियनिक कोड और सिविल कोड उफे टीन हंड़ेड फोर, नैपोलियन आये हमारे टीन हंड़ेड फोर में, फ्रांस में, नैपोलियन वाज़ फ्रेंच स्टेट मैं एंड मिलिटरी लीडर, नैपोलियन वहाँ के मिलिटरी फ्रेंच के दोरान वहाँ पर मिलिटरी लीडर थे, जो जिनकी बहुत बहुत पॉपलरेटी थी, बहुत शारर थी, बहुत अच्छा काम किया था उन्होंने फ्रांस में, जब वो मिलिटरी लीडर के पद पे थे, उनके वैद उपलबदियां थी, नैपोलियन चोड और सिविल कोड उपटीन हंड़ेटी लीडर के नाम से भी जाना जाता है, इस कोड के अंतरगत यह घुषना की गई थी पूरे संसार में, और जो भी देश फ्रांस के अंतरन में आ चुके थे, जैसे कि होलेंड स्वीजर लेंड इटली एंड जर्मनी यह इन सब में भी खोशना की गई थी तो कुछ पॉइंट्स है इससे रिलेटेड यह से रिलेटेड तो बहुत इंपोटेंट कोश्चन्स आता है यह बोर्ड में तो यह आपको अच्छे समझना चाहिए सुनना चाहिए दर नेपोलियन कोड कंफॉर्म दर राइट टू प्राइवेट प्रॉपर्टी जो नेपोलियन कोड था उसने यह कर दिया था कि अब तुम को लोगों को प्राइवेट प्रॉपर्टी का अधिकार है अब तुम अपने पास कुछ जमीन रख सक करते हो इसने क्या स्थापित किया था हर कानून से पहले समान तक को इस इस्टापित कर दिया गया था इसने बहिशकार कर दिया गया सभी अधिकारों का जो जनम सिद्ध अधिकार दे जनम सी 1st class and second class के लोगों को दे दिये जाते थे federalism as an economic system जागिरदारी जो की एक आर्थिक तरीका था involving payment of federal and manorial dues by payment peace ends to was ended जिनके अंदर हम लोगों को taxes देने पड़ते थे मंदिर बकाया manorial dues बहुत सारे देने पड़ते थे सब कुछ देना पड़ता था किसानों को third state के लोगों को first second state कुछ नहीं कर देते स्टीज को भी खतम कर दिया गया the system of living and collecting tax was made more equitable जो कर को एकटा करने का तिथ and tile जो हमारे टैक्स थे उनको एकटा करने का और लगाने का जो तरीका था वो अब बहुत जादे नियाय संगत हो गया था नियाय पूर्ण हो गया था नोबल्स मिडल क्लास एंड पीजेंट्स बिकेम सब्जेक्ट ऑफ दे स्टेट जो नोबल्स क्लास थी मिडल क्लास थी पीजेंट्स थे अब यह भी दाइत्व बन गए थे राज्यों के all all equally liable to pay taxes हर किसी का दाइत्व था कि वह उसको टैक्स देना ही है यह निया कि तुम नोबल हो तुम मिडल हो तुम्हें देना है नहीं हर किसी को टैक्स देना है गिल्ड रिस्टिक्शन्स वर अबुलिस समाज की जितनी भी टतिबंद थे वो उन सब को भहिशकार कर दिया गया था इंटर्नल तरीफ बैरियर्स वर रिमूवड अन्तरिक सुधार लाया गया बदलाव लाया गया कोमन करंसी एक आम करंसी थी एंडिस्टेंडराइज वेट अंड मेजर वार अंडर्यूज एक मान की क्रेथ वजन और मापने का तरीके को परीचित करवाया गया इफेक्ट ओव दर फ्रेंच जवलिशन ओन यूरोप अब फ्रांस की इस ओलसा डिकलेर डायट इट वाज़ अद डेस्टिन और फ्रेंच निशन तो लिबरेट देपल और यूरोप फ्रॉप देस्परिजम जो कृंतिकारी थे उन्होंने यह डिकलेर कर दिया था कि हमारा मिशन है और यह फ्रांस का भाग्या है कि यूरोप के लोगों को ताना शाही से आजाद करवाना इफेक्ट्स जितने भी प्रभाव थे वो हमें नीचे दिये गए हैं ऐस दा न्यूज ऑफ फ्रेंच रेवलुशन इस प्रेड एक्रोस यूरोप जैसे हमारी खबर फैली फ्रांस की क्रांती की पूरे यूरोप में खबर फैल गई थी स्टुडें जैकोविन क्लब्स प्रिपेर्ड वाइद फ्रेंच आर्मी विच मोवड इंटू होलाइंड बेल्जियम स्विजर लाइंड मच ऑफ इटली इन सवंटीन नाइटीज और इस्टेश देयर रूल जो एक्टिविटीज थी जैकोविन क्लब की वो कौन तयार करता था किस तरी को अपने रूल को स्थापित किया सेवंटीन नाइटीज में इटली में इनिशली दा फ्रेंच आर्मी वर वेलकम्ड इन दीज कंट्रीज शुरुआत में तो फ्रेंच आर्मी ने इन सभी देशों का एज हार्विंग और सुफ्लाइबर्टी सतनतर ताकि कट्टर के रूप में इनका वेलकम किया बहुत अच्छा माना बट दा इनिशल एंट्रिसिज्म सून टर्न इंटू होस्चिलिटी लेकिन धीरे धीरे जो शुरुआती उच्साह था वह बहुत जल्दी शत्रुता में बदल गया इंक्रेज टेक्सेशन टेक्सेशन को बढ़ा दिया गया सेंस इसी को दिख रहा था कि इनका पला जुक गया है अब इस सब चीजों का एड्वांटेज इस को ले रही है एडिनिस्ट्रेटिटिव चेंजिज प्रशासनिक सेवा इन सब का लाब ले रही है और उसी वही अपने अंदर बदलाव कर रही है दा मेकिंग ओफ नेशनलिजम यूरोप यूरोप में रास्टवाद बनाना इन मिद 18th century देर वाज नो नेशन स्टेट इन यूरोप पिर कोई भी नेशन स्टेट नहीं था यूरोप में दा कंट्रीज लाइक जर्मनी इटली एंड स्विजर लैंड वर डिवाइड इन्टू किंग्डम्स जो देश थे ज ना कोई आम संस्कृतियों को शेयर कर जाते हैं इवन इस फोग डिफ्रेंट लैंवजेज मतलब उनके अंदर यूनेटी थी नहीं डावेर्सिटी थी हर चीज में ना अलग-अलग लैंग्वेजिस वो बोलते थे सच डिफ्रेंस जेट नॉट इसली प्रमोट इस सेंस ओफ तो वहां पर यूनिटी कैसे आएगी इन सच अ सिचुएशन इट वास डिफिकल्ट टो इस्प्राइड नेशनलिजम इन सभी सिचुएशन में तो भाई बहुत मुश्किल था वहां पर रास्टरवाद को फैलाना कैसे फैला सकते थे हालकि यह जितने भी हमारे फैक्टर्स हैं इनोंने यूरोप में यूरोप के रास्टर में रास्टरवाद को फैलाने में बहुत मंदद की थी पहला क्या है अरिश्टुकेशी एंड नियू मिडिल क्लास शिच्टजन और नई मध्यवरगी क्लास शोशली एंड पॉलिटिकली लेंड एरिश्टुकेशी वाज डॉमिनेंट एंड रिच क्लास इन यूरोप सामाजिक रूप से भी राजनतिक रूप से भी जिनके पास जमीन थी जो जमीन शिच्ट जनते वह बहुत प्रमुक और बहुत अमीर क्लास थी यूरोप की वो बोलते थे फ्रेंच एक लेंगवेज थी जैसा हमने पहले पड़ा था फ्रेंच को वो बस बोलते थे कूट नहीं थी के उद्देश्य से या फिर हाई सोसाइटी में दो पावर्फुल जबकि वो पावर्फुल भी थे वो पावर्फुल थे बट थे वर रहे लेस इन नंबर एंड एक्स्प्र एक्स्प्र पूर पीजंच वो पावर्फुल थे शक्तिशाली थे लेकिन संख्या में कम थे मतलब माइनॉरिटी में थे और जो गरीब किसान है उनको बहुत शोशन करते थे सताते थे थे खाला कि जैसे जैसे जोगी करन फैलता गया इन यू शोशल गुरूप केम इंटो बेंग एक नया सामाजिक गुरूप आने लगा विच कंप्राइज़ और ने लगा उबरने लगा जिसके अंदर कौन-कौन आते थे इंडस्ट्रिलिस्ट आते थे इंडस्ट्रिलाइस आते थे बिजनेसमेन आते थे प्रोफेशनल्स एड्सक्राइज यह सब लोग आते थे इट वाज इन दिस एजुकेटेड लिबरल मिडल क्लास यह सब पढ़ी लिखी जो आजादी मध्यावर्ग के क्लास थी इनकी दिमा रास्ट्रवाद के आइडिया को फैलाने के लिए सोचा और बहिशकार यह जितने भी एरिस्ट्रोगेटिक जो भी ने जनमसिद दिकार मिलते थे इनके पास जमीन होती थी इन सबका और यह इतनी पॉपलरिटी बेटोड लेते थे एक तरीके से इतने प्रमुक होते थे फि दूसरा फेक्टर था हमारा लिब्रलिजम, उधारवादी, आइडियेलोजिय ओफ लिब्रैलिजम. किसकी उधारवादी लोगों की विचार पुने परिवर्तनवादी वो जल्दी से हो जाते थे लिबरल्स फ्री माइंड़ होते थे और कंजर्वेटिव्स हमारे पुरानी विचारों विचारों को पुरानी परंपराओं को साथ लेके चलते थे तो पहले हम पढ़ते हैं इडिलोजी ओफ लिबरलिजम तर्म लिबरलिजम वाज ड्राइब फ्रॉम लेटिन वर्ड लिबरल मीनिंग फ्री जो लिबरलिजम टर्म है यह हमारा लेटिन वर्ड से निकल के आया है लेटिन वर्ड कौन से था लाइबर इससे ड्राइब होकर आया है जिसका मतलब है फिरी यह आपको most important याद रखना है for the middle class it is stood for the freedom of individual and equality of all before the law जो मध्यवर्गी class के लिए ये लोग खड़े थे व्यक्तिगत की आजादी के लिए और कानून से पहले हर कोई समान है इस चीज के लिए ये लोग खड़े थे the concept of liberalism leads to the spread of nationalism जो उदारवादी लोग थे वो किसको लेकर चल रहे थे साथ में रास्टवादी को रास्टवादी तको फैलाना चाहते थे there are two types of liberalism political and economic यहाँ पर दो टाइप की उदारवादी लोग थे दो टाइप की उनकी thinking थी political and economic अब हम देखते है political liberalism it emphasize the concept of government by consent यह किस चीज़ पर जोर डाल रहे थे कि बाई government से सहमती हो government से सहमती हो इस concept पर वो जोर डाल रहे थे it emphasize the rule of law and supported liberal democracy यह इस बात पर जोर डाल रहे थे कि कानून का अधिकार हो और हर कोई उदारवादी लोगों की लोग तंतरता को support करें समर्थन करें सिंस दा फ्रेंच revolution हलाकि जो फ्रांस की क्रांटी सी फ्रांस की क्रांटी से ही liberalism had stood for the end of cryptocurrency जब फ्रांस की क्रांटी हुई थी तब ही से उदारवादी लोग खड़े थे कि निरंग कुष्टा का जो राजा रानी का शार्षन है उसको तो उसका भाहिशकारी करो खतम ही करो क्लेरिकल प्रेजिज और जितने भी लिपी किया हैं जो भी क्लरजी लोग होते थे ना उन सब को जो जनम से दिकार मिलते थे उन सब का भाहिशकार को रोए न्यू कॉंस्टेटिशन एडर रिप्रेजेंटेटिव गवर्मेंट थ्रो पार्लियमेंट एक नया सम्विदान ल लोग थे वह इस बात पर भी जो डाल रहे थे कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी की अनुलंगे अनुलंगेनाता हो रही है इसको खतम किया जाए इन लोगों का यह भी एम था कि भई हर किसी को मत अधिकार का राइट हो मत अधिकार देने का अधिकार हो हर कोई वोट दे यह लोग खड़े होए थे किसके अजादी के लिए मार्केट बजारों के अजादी के लिए और जितने भी स्टेट के दुवारा रेस्रिक्शन्स थूपे जाते थे इन लोगों के लिए मार्केट के उपर उस सभी का बहिशकार करने के लिए वैलियो ऑफ गुड्स और इसका यह सभी मार्केट के द्वारा सेट करा जाना चाहिए था क्रिएशन ओफ यूइफाइड एकोनोमिक टेरिटरी एलोइंग दा अन्हिंडल्ड एलोइंग दा अन्हिंडल्ड मूवमेंट ओफ गोड्स पीपल और गैपिटल जो एक ही करत एक आर्थिक टेरिटरी को बन रडंवन इसके चाहता है बच है मेर सव यूनियन ऑर जॉल वेयरियन वास फॉर्मड इन zwr 834 एक कस्टम यूनियन बना था जॉल वैरियन बना किसमें तैयार हुआ था 1834 में यह इंपोर्टेंट है दिजॉल वेरियर अबुलिश्ट तारीफ वैरियर्स एंड रिद्यूस्ट नंबर उफ करन्सी फ्रोम ओवर 30 तो टू इस जरुबीरियन के अंतरगत सारे तैरिफ बैरियर्स के और नंबर्स जो ते करन्सी के वह घट गए थे 30 से 2 तक के नंबर्स पॉइंट आते हैं निउ कांजर्विशन आफ्टर एक नए नए रूडिवादी सोच के लोग कैसे थे 1815 के बाद देंजर्वेटीव सब्लीव देटेंट सेनिटरीशन और ट्रेडिशन शुड वी प्रेजर्व जो रूडिवादी लोग थे वो विश्वास रखते थे कि प लोग निरंग कुष्ट थे डिड नो टोलिडेट क्रिटिसिजम और डिसेंट अडिड नो कुश्यों इंग अबाउट गवर्मेंट ना तो वो किसी की आलोच ना परदाश्ट करते थे ना किसी से मतवहिद बरदाश्ट करते थे और ना ही सरकार से कुछ इन बारे में कुछ करते थे जो हमारे किताब थी गाने थे सोंग से इन सभी को प्रतिबंद करके इन सभी विचारों को लेटी और फ्रीडम को ये दर्शाएंगे इन सब को प्रतिबंद कर दिया गया था देर एटिटिव तो वाट्स को और पीपल को रिसेंटम एंड फ्यूल्ट फिलिंग ओफ नेशनलिजम एंड लिब्रलिजम उनका जो एटिटिव एक तरीक से बिहेवियर था आम लोगों की तरफ वह दिरे दिरे नाराजगी के कारण बदलता गया और उनकी जो फिलिंग थी राश्ट्रवाद की और उदार वाधिता की वह भी खराब होने लगी थी फ्रीडम जो एक सबसे बड़ा इशू जो उदारवादी राश्ट्रवादियों ने लिया था वो था प्रेस का फ्रीडम जो मीडिया उती है प्रेस होती है उनको बोलने का अधिकार दे दिया गया था फोर्थ फेक्टर हमारे रेस्पांसिबल है दरे वॉलूशनरी लिज्ट्र इजुशनरी इस्ट्रूमेंटल इन इंप्रेडिंग नेशनलिज्म जो कुछ इंस्ट्रूमेंट बजाकि रास्ट वादी की भावनों को फैलाने में विश्वास रखते थे दा रेवॉलूशनरी इसपे पोज़ लबर्ट फ्रीडंव उपोज़ चाहिए और आजादी के लिए फ्रीडम के लिए उदार्वादी लोगों लड़ते थे वो हमेशा देखते थे कि यह जो नेशन स्टेट्स का बनना है यह बहुत जरूरी है इस इस्ट्रगल आजादी किस अंगर्ष के लिए यह नेशन स्टेट्स का बनना बहुत-बहुत महत्पूर्ण है उन्होंने बहुत सारी सिक्रेट सुसाइटी इस्थाबित की वन सच नॉटेबल मतलब पॉपलर उनमें से एक पॉपलर रिवलुशनरी इस थे इटालियन रिवलुशनरी जिनका रामत है गिसी भी मजिनी मजिनी जॉइंड अस सुसाइटी ओफ कार्बोनरी एंड फोट फोर सिक्रेट सुसाइटी की स्थापना की थी कौन कौन सी थी यह इंपर्टेंट है यह तो आप लोगों को याद ही रखने चाहिए यंग इटलीन मार्शले एंड यंग यूरोप इन बढ़ने रोमैंटिक इमेजिनेशन एंड नेशनल फिलिंग रोमैंटिक लोगों की इमेजि सब्सक्राइब को बनाने के लिए और और कवीता इस्टॉरीज और म्योजिक कहानियां और संगीत और शेप्ट नेशनल नेशनलिस्ट फिलिंग यह सभी राश्टवादी की भावना को एक शेप करती हैं बनाती है रोमेंटिक आर्टिस्ट और पॉइट्स क्रिटिसाइज इस कारण की स्तूति करते थे और साइंस एंड इमोशन जो विज्ञान और भावना जो थी इनिटिशन और मिस्टिकल फिलिंग्स जो भी रहस्यमंद भावना थी मिस्टिकल फिलिंग्स रहस्यमंद भावना थी वह वर इंकरेज्ट उन सभी को एंकरेज्ट उन सभी को उर् प्रियास कर रहे थे कि एक सामुहिक विरासत बने एंड कॉमन कल्चर पास्ट और बेसे ओफ नेशन और एक आम संस्क्रितिक पास्ट जो है एक रास्टर के बेसे पे वो बन जाए एक नेशन इस्टेट को जब तक हमने पढ़ाना कि यूरोप में कोई नेशन इस्टेट नहीं कि इन्होंने कोशिश की और में कोशिश यही थी कि कुछ भी करके यहां पर भी नेशन इस्टेट्स बन जाए क्योंकि वह जरूरी था फ्रीडम के लिए सो अभी हमारा यह फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है बाकी आगे सेकंड पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे हंगर हा ज्यँ बाइ गाइस